मैं alka thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। आपके बॉडी में बहुत ज़्यादा वीकनेस रहता है, बहुत ज़्यादा आप थके हुए महसूस करते हैं, सुबह सुबह शाम में आपको बिल्कुल एनर्जी नहीं होता है कि आप कुछ काम कर ले। साथ में आपको ऐसा लगता है कि आप बहुत ज़्यादा सुस्त हो गए हैं, चक्कर आते रहता है और खून की तो इतनी ज़्यादा कमी है कि डॉक्टर साहब अब आपको बोल रहे हैं कि आप कुछ खाइए पीजिए, हीमोग्लोबिन बिल्कुल बहुत ज़्यादा कम हो गया है। तो क्या करना है, आपको अंजीर का सेवन करना है। कैसे करना है मैं आपको बताऊंगी, लेकिन इसका जो चमत्कार होगा आपकी बॉडी में 10 दिन में ही, वो आप देख करके फील करके बिल्कुल ही सरप्राइज हो जाएंगे। कैसे, देखिए इसके साथ आप दूध का भी सेवन कर सकते हैं। दूध का सेवन करेंगे और अच्छी बात है, बॉडी में कैल्शियम जाएगा। कैल्शियम बॉडी में जाएगा क्योंकि हमारे बॉडी में जो मिनरल्स होते हैं, प्रोटीन हो गया, कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम है, फॉस्फोरस है, जिंक है, कॉपर है, आयरन है, ये सब क्या है, मैंगनीज है, ये सब क्या है, ये सब हमारे बॉडी में मिनरल्स है। और ये जो मिनरल्स है हमारे बॉडी को अच्छे से रेगुलेट करता है, मेंटेन करता है। हमारे बॉडी में हमारे कोशिका को क्या चाहिए, मिनरल्स चाहिए। मिनरल्स को हिंदी में क्या बोलते हैं, खनिज लवण बोलते हैं। बॉडी में सबसे ज्यादा कैल्शियम और फास्फोरस पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा और सब चीजें थोड़ा सा कम पाई जाती है, लेकिन सबसे ज्यादा कैल्शियम और फास्फोरस होता है जो आपकी बॉडी को मेंटेन करता है। अब यहाँ अंजीर में और दूध में क्या है, कैल्शियम तो है, कैल्शियम है तभी आपकी बॉडी में बहुत ज्यादा ये हेल्प करता है। अगर आप अंजीर का सेवन करते हैं तो आपके स्टमक में कोई भी दिक्कत है, गैस बनता है, कब्ज की समस्या है, वो आपका ठीक हो जाएगा। अंजीर आपके छोटी आंत में जाकर के अवशोषित होता है, लेकिन अंजीर को अवशोषित होने के लिए, मतलब इसमें क्या है, कैल्शियम है, और कैल्शियम को अवशोषित होने के लिए, एब्जॉर्ब होने के लिए क्या चाहिए, विटामिन डी चाहिए, सूरज की रोशनी चाहिए, तब जाकर के आपकी बॉडी में वो एब्जॉर्ब हो पाएगा और आपकी बॉडी में लग पाएगा। तो ऐसा नहीं हम कह सकते हैं कि कैल्शियम अकेले सब कुछ कर लेता है, नहीं, कैल्शियम आपको हेल्प करता है, लेकिन कैल्शियम को भी कोई दूसरी चीज हेल्प कर रही होती है। जैसे आपको अपने मम्मी और पापा से हेल्प मिलता है, लेकिन आप भी अपने बच्चे को हेल्प करेंगे, तो ये जो सीरीज है ये चलते रहता है। उसी तरह आपकी बॉडी में अगर आपको लगता है कि आपके आंख के नीचे डार्क सर्कल्स है, आपके बाल अच्छे नहीं है, बहुत ज्यादा थकावट महसूस होता है, खून की कमी की वजह से चेहरे पर कोई भी रौनक नहीं है, तो उस टाइम में आपको ये चीज का सेवन करना है, अंजीर का सेवन आपको करना है। साथ में आपको लगता है कि एनर्जी लेवल एकदम लो है, पीरियड के टाइम में आपको बहुत ही दर्द महसूस होता है, एक्सेस ब्लीडिंग होने लगता है, तो भी आपको अंजीर और दूध का सेवन करना है। मैं बताऊंगी कि ये क्यों करना है। चिंता बहुत ज्यादा होती है, दिल की धड़कनें बढ़ जाती है बात बात पे। सपोज कीजिए कि आप गए मूवी देखने और जा करके आपने जैसे ही गेट खोला, मम्मी और पापा खड़े हैं, तो आपके दिल की धड़कनें बढ़ जाएंगी, भैया हम तो बोल के आए थे कि मम्मी मैं पढ़ रहा हूँ, लेकिन क्या हो गया, लेकिन ये हो गया कि मम्मी टाइम पे आ गई और आपको पकड़ लिया मोबाइल देखते हुए, या फिर आपको पकड़ लिया कहीं और जाते हुए, कहीं और मस्ती करते हुए।
तो यहाँ पे दिल की धड़कनें बढ़ेंगी तो आपके हार्ट रेट, आपका बीपी, ये दोनों को मेंटेन करके रखता है, तो आपको दिल से संबंधित कोई भी दिक्कत नहीं होता है। साथ में अगर आपका दांत वीक है, दांत बहुत ज़्यादा अगर वीक है, तो आपको अंजीर कैसे खाना है। अब अंजीर को देखिए खाना कैसे, खाना इस तरीके से है कि आप रोज सुबह में सूखा हुआ अंजीर ले सकते हैं, उसके बाद आप दूध ले सकते हैं और दूध में आप थोड़ा सा मिश्री भी डाल सकते हैं अगर उसको मीठा करना है तो। ऐसे आप लीजिए, डेली आप कम से कम दस दिन तक लीजिए, सुबह और शाम। शाम को रात में खाने के एक घंटे के बाद आपको लेना है। इससे आपकी बॉडी में खून की कमी पूरा हो जाएगा, आपकी बॉडी में कैल्शियम जाएगा, दूध में कैल्शियम है, अंजीर में कैल्शियम है और सारी चीज़ें भी है, मैग्नीशियम है, फॉस्फोरस है, तो ये सब चीज़ें हैं। लेकिन कैल्शियम आपकी बॉडी को क्या देता है? दांत अगर बहुत ज़्यादा वीक है तो कैल्शियम कैसे आएगा, अंजीर से कैसे आएगा? अंजीर को हल्का सा रात में पानी में इतना डालिए, उसमें पानी इतना ही डालिए जितना अंजीर उसको सोख ले, और सुबह सुबह भिगोया हुआ अंजीर आप सुबह सुबह दो या तीन खाएं, दो या तीन से ज़्यादा नहीं खाना है। दो तीन अंजीर खाने के बाद आप दूध पी सकते हैं खाली पेट या रात में सोते समय, तो आपका दांत बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। बॉडी में कैल्शियम कहाँ पे होता है? कैल्शियम आपकी बॉडी में हड्डियों में होता है और दांत में होता है। जब हड्डी में 99% और दांत को दोनों को मिलाकर के 99% कैल्शियम यहीं पे जमा है, ब्लड में एक परसेंट क्या पाया जाता है? कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, फॉस्फोरस है, तीनों सोडियम है, ये सबका अमाउंट बिल्कुल सेम होता है ब्लड में, लेकिन हड्डी में और दांत में 99% कैल्शियम पाया जाता है। ब्लड में जैसे कैल्शियम कम होगा ना, ब्लड बोलेगा हड्डी को भैया दे दो थोड़ी देर के लिए। अब जब आप कैल्शियम खाएंगे तो फिर आपका हड्डी जो है वो कैल्शियम ले लेगा, मतलब यहाँ पे लेन देन चल रहा है। कैल्शियम आपके बॉडी में कब चाहिए? बहुत ज्यादा, बहुत बहुत आपके बच्चे को चाहिए। कैल्शियम की डिमांड होने के साथ साथ अगर आप एक लेडी है, अडल्ट है, तो आपको डेली कम से कम एक हज़ार या पच्चीस सौ एम जी आपको ये बॉडी में कैल्शियम जाना चाहिए। कैल्शियम जाएगा तभी आपकी बॉडी में अच्छी अमाउंट में जाएगी। जब हम टीन एज में जाते हैं तो फिर हमारे बॉडी का विकास हो रहा होता है, हमारे हड्डियों का विकास हो रहा होता है, तो इस टाइम में कैल्शियम वाली चीज़ें खानी है। देखिए यहाँ पे भी है इसके पास, ये देखिए यहाँ पे देख रहे हैं आप, कैल्शियम तो चाहिए, हड्डी जो है वो कैल्शियम से ही बना हुआ है। अब इस तरीके से आपको बाहर जाना है, रेस्टोरेंट में जो करना है कीजिए, लेकिन साथ में कैल्शियम आपकी बॉडी में जाए, टीन एज में इसका भी ख्याल रखा कीजिए। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि अंजीर और दूध का सेवन किया कीजिए, ठीक। इसके अलावा कैल्शियम सबसे ज़्यादा बॉडी में कब नीड होती है इसकी? जब आप प्रेग्नेंट होती है, जब आप बच्चे को जन्म देने वाली होती है, आपके पेट में बच्चा पल रहा होता है, बच्चे के विकास के लिए कैल्शियम चाहिए। तो बच्चे के विकास के लिए जब कैल्शियम चाहिए तो नॉर्मल दिन से ज़्यादा ये एब्जॉर्ब होता है आपकी छोटी आंत में जब आप प्रेग्नेंट होती है, तो, तो उस टाइम भी आप इसका सेवन कर सकते हैं।
अगर आप दूध पिलाती हैं बच्चे को तो दूध में कैल्शियम होता है, बच्चे को चाहिए कैल्शियम, तो आपसे बच्चे को मिलता है, तो उस टाइम में भी आपको अंजीर और दूध का सेवन करना है ताकि आपकी बॉडी में कैल्शियम जाए। साथ में कैल्शियम बॉडी में कौन मेंटेन करता है, कैल्शियम का गार्डियन कौन है? जैसे आपके मम्मी और पापा आपको हैंडल करते हैं, आपका खर्चा उठाते हैं, आपको पढ़ाई के लिए फीस देते हैं, पूरे घर को संभालते हैं। तो घर को जब संभालते हैं तो कौन है हेड? मम्मी और पापा है। तो यहाँ पे कौन है हेड? यहाँ पे गले में होता है आपका ये जो ब्लैक वाला है, ये होता है थायराइड ग्लैंड। अब उसके नीचे यहाँ पे गले में, ठीक है, उसके पास मटर के दाने जैसा क्या होता है, ये होता है पैराथायरॉइड ग्लैंड। तो बॉडी में कैल्शियम को रेगुलेट कौन करता है? पैराथायरॉइड ग्लैंड। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो यहाँ पे मेंटेन भी हमने देख लिया। अगर बॉडी में ज़्यादा आप फैट को लेते हैं, ज़्यादा आप फैट वाली चीज़ को खाते हैं, तो बॉडी में कैल्शियम भी होना चाहिए। कैल्शियम क्या करता है? फैट को गलाता है। इसका मतलब है कि वेट को लॉस करने में, वजन को कंट्रोल करने में कैल्शियम बहुत ही अहम भूमिका निभाता है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं आप? कहीं भी अगर दिक्कत होता है तो आप पूछ सकते हैं। इसीलिए आपके बॉडी में कैल्शियम चाहिए और अंजीर और दूध एक बेस्ट तरीका है आपके बॉडी में कैल्शियम देने का, ठीक है। देखिए अब अब माना कि आप कैल्शियम लेने के लिए बहुत ज़्यादा एकदम एकदम मोटिवेट हो गए हैं, लेकिन गलती कहाँ पे हो जाती है? जब आप पालक लाते हैं, पालक में आयरन भी है, कैल्शियम भी है, मैग्नीशियम भी है, सब चीज़ है, तो पालक लाते हैं, लेकिन क्या किया आपने, पालक को अच्छे से साग बना करके उसमें मिर्च मसाला डाला और फिर आप उसको खाते हैं। तो यहाँ पे हम क्या सोच रहे हैं कि हमारे बॉडी में कैल्शियम जा रहा है, लेकिन दिक्कत क्या है कि जैसे ही आप इसको आग पे डालेंगे, ये इसमें का जो कैल्शियम है वो क्या कर लेगा, इसमें का कैल्शियम पालक में मौजूद ऑक्सलेट के साथ दोस्ती कर लेता है। दोस्ती करने के बाद दोनों मिल करके कैल्शियम ऑक्सलेट बना देते हैं और फिर आपकी बॉडी से फिर बाहर आ जाता है। उसको बॉडी में अब नहीं रहना, वो बॉडी से बाहर निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका मन नहीं है, क्योंकि इस देश में सबको फ्रीडम चाहिए, तो यहाँ इसको भी फ्रीडम चाहिए, इसको भी फ्रीडम चाहिए आपके बॉडी से, इसीलिए दोनों ने दोस्ती की और बाहर निकल गए। तो यहाँ पे इसको बाहर नहीं जाने देना है। बॉडी में कम से कम आपके पेशाब से डेली कम से कम कितना, 200 से 300 mg कैल्शियम आपकी बॉडी से निकल जाता है, ठीक है। कैल्शियम आपकी बॉडी से इतना निकल जाता है डेली, लेकिन डेली निकलना एक उचित अनुपात में ठीक है, लेकिन जब ज़्यादा निकलता है तो फिर आपकी बॉडी में दिक्कत हो सकता है। तो यहाँ पे पालक को आपको उबाल करके खाना है, इसका जूस पीना है, लेकिन कैल्शियम को हटाना नहीं है, इसको पकाना नहीं है तेज आंच पे, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा। अब हड्डी बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है, क्यों होती है? कैल्शियम की वजह से होता है। जोड़ों में दर्द है, चलने में फिरने में तकलीफ होती है, सीढ़ियाँ नहीं चढ़ा जाता है, तो क्या हो गया है? तो आपके हड्डी में दिक्कत है। जब हड्डी में दिक्कत होगा तो, तो फिर क्या होगा, हड्डी में दिक्कत होता है तो आपकी बॉडी में पूरा पेन होने लगता है, तो वहाँ भी कैल्शियम की कमी है। हड्डियों में छेद हो जाता है कैल्शियम की कमी से, उसको हम बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस।
नॉर्मल जो हमारा हड्डी होता है वो ऐसा होता है और इस तरीके से हॉलो हो जाता है, स्पेस हो जाता है वहाँ पे, जिससे हड्डी वीक हो जाती है और समय से पहले हम बूढ़े हो जाते हैं, हमारे घुटने में तकलीफ होने लगता है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप कैल्शियम का सेवन करते हैं, कैल्शियम किसमें है? अंजीर और दूध में है कैल्शियम, बहुत अच्छे अमाउंट में है, बॉडी में खून बनाएगा, साथ में पूरी चीज़ों, पूरा जो बॉडी है उसको हेल्दी रखेगा। जब कब्ज नहीं होगा आपकी बॉडी में तो फिर सोचिए कि आपकी बॉडी में फिर क्या दिक्कत रह जाएगा। तो ये क्या करता है, आपके कब्ज पे काम करता है, ठीक, कब्ज पे काम करता है, आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है, आपके बाल के लिए बहुत अच्छा है, आपके फेस के लिए बहुत अच्छा है। फेस के लिए क्यों अच्छा है? क्योंकि आपकी आयु को बढ़ाता है, इसीलिए ये फेस के लिए अच्छा है। देखिए इस तरीके से फेस जो है वो सैगी नहीं होगा, सैगी का मतलब होता है कि आपका फेस लटक नहीं जाएगा समय से पहले, टाइट रहेंगे, स्किन टाइटनिंग में ये मदद करता है। तो इसीलिए आप अंजीर और दूध का सेवन क्या कीजिए। आपके बॉडी में ब्लड जो होता है वो क्या करता है, ब्लड में कैल्शियम होता है, और जब कैल्शियम की बॉडी में कमी हो जाती है, जब आप पालक को बहुत आंच पे पका करके जब आप खाते हैं ना, तो वहां पे ब्लड में कैल्शियम की कमी हो जाती है। अब ब्लड क्या किया है, ब्लड बोलेगा आपकी हड्डी को कि भैया थोड़ी देर के लिए आप कैल्शियम दे दीजिए, लेकिन जैसे ही आप कैल्शियम खाएंगे भी तो वो हड्डी वापस ले नहीं पाएगा। तो यहाँ पे ब्लड जो है वो बहुत स्मार्ट निकला, लेकिन हड्डी को फिर लॉस हो गया। तो वहां पे भी आपकी बॉडी में हड्डियों में दिक्कत हो सकती है कैल्शियम की कमी की वजह से। इसीलिए अंजीर और दूध का सेवन कीजिए, कम से कम दस दिन तक आप करके देखिए, आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा, ठीक है। मसल्स, आपके हाथ और पैरों में ऐंठन होता है, सुबह शाम आप जब भी आते हैं, रात में सोते हैं, सुबह सुबह जब आप सोने जाते हैं या फिर जब सो करके उठते हैं सुबह सुबह, तो उस टाइम में आपके मसल्स में, मांसपेशियों में यूं ही दर्द है, ऐंठन है, बहुत तकलीफ होती है, बहुत दर्द होता है, तो उस टाइम में भी आप अंजीर और दूध का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें अच्छी अमाउंट में कैल्शियम है। और कैल्शियम क्या करता है, मसल, मसल के कॉन्ट्रैक्शन में ये मदद करता है, मतलब आपका मसल हेल्दी रहे इसके लिए भी अंजीर और दूध चाहिए, क्योंकि इसमें कैल्शियम होता है। समझ में आ रहा है बात? अब देखिए आपके हार्ट स्ट्रोक से ये आपको बचाएगा, लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ है, आपके हार्ट स्ट्रोक, दिल में कोई प्रॉब्लम ना हो इसके लिए कैल्शियम आपको बचाता है, लेकिन अगर आप कैल्शियम की टैबलेट लेते हैं तो वहाँ पे दिक्कत क्या होता है, ये भी आपकी बॉडी के लिए अच्छा है, लेकिन दिक्कत क्या होता है, खतरा क्या बना हुआ रहता है कि आपको हार्ट स्ट्रोक आ जाएगा। मतलब आपने देखा होगा कि दिल का दौरा पड़ने की वजह से अचानक से किसी की मौत हो जाती है। जो आदमी था वो बहुत अच्छा खासा था, बहुत डाइट को फॉलो करता था, बहुत ज़्यादा जिम जाता था, लेकिन क्या हुआ दिक्कत कि उसका जो हार्ट है वो फिर उस वहाँ पे स्ट्रोक हो गया, मतलब खून की कमी हो गई, अचानक से हार्ट ने काम करना बंद कर दिया। कैल्शियम की टैबलेट लेने की वजह से ये कंडीशन हो सकता है, इसका खतरा बना हुआ रहता है। तो कोशिश करें कि दूध दही से बना हुआ चीज़ ले जिसमें क्या है, जिसमें कैल्शियम होता है। कोशिश करें आप कि यहाँ पे अंकुरित अनाज को ले, चाहे वो गेहूँ हो चाहे वो चना हो, हरी सब्जियाँ ले, उसमें प्रोटीन भी होता है, कैल्शियम भी होता है। लेकिन याद रखना है कि अधिक प्रोटीन नहीं चलेगा, आपके बॉडी में प्रोटीन की भी एक इक्वल अमाउंट होना चाहिए। डेली 100 से 300 ग्राम आप क्या ले सकते हैं, प्रोटीन आप ले सकते हैं। लेकिन अगर आप प्रोटीन ज़्यादा लेंगे तो कैल्शियम आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब ही नहीं होगा, मतलब कैल्शियम आपकी बॉडी में लगेगा ही नहीं। ज़्यादा मीट मछली खाते हैं तो फिर कैल्शियम आपकी बॉडी में नहीं लगेगा, तो वहाँ पे भी दिक्कत हो जाता है। लेकिन इसमें हरी सब्जियों में कैल्शियम होता है तो आप ले सकते हैं। अगर आपको हड्डी की समस्या है तो फिर आप कद्दू का बीज का सेवन कीजिए। अगर कैल्शियम की कमी की वजह से ऐसा हो गया है तो कद्दू का बीज हो गया, सूरजमुखी का बीज हो गया, ये सब आपकी बॉडी में फ़ायदा करेगा। टमाटर आप खा सकते हैं, ये सब आपकी बॉडी में फ़ायदा करेंगे, जो कि आपकी बॉडी को बहुत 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 स्ट्रांग बनाएंगे। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि मैंने जो आपको बताया है वो आपको समझ में आएगा। बॉडी आपका ख्याल आपको रखना है। देखिए ये जो चीज़ है इसको अगर हम मेंटेन करते हैं तो आप लाइफ लॉन्ग ये चीज़ के लिए बहुत ही थैंकफुल होंगे कि हाँ उस टाइम में मैंने ये वाला काम किया है, अब मेरे बॉडी से मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस ये हेल्दी है, फिट है, मैं अच्छा हूँ, खासा हूँ, स्वस्थ हूँ मैं। लेकिन अगर आपकी बॉडी में दिक्कत हो जाता है तो फिर आपके पास कितना भी पैसा रहे आप बॉडी को फिर बचा नहीं पाते हैं। कुछ टाइम तक आप बचा सकते हैं, लेकिन आप एक दिन बीमार पड़ जाएंगे, फिर उस टाइम में कुछ भी काम नहीं आता है। तो बॉडी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये हमारा बॉडी है और हमको इसको समझना है। ये हमारा है तो हमें कौन समझेगा, इसको कौन समझेगा, इसको हम समझेंगे। हम अपने हिसाब से, हम अपने बॉडी के हिसाब से काम करेंगे। हम किसी के कहने पे कुछ टैबलेट नहीं खा लेंगे, हम किसी के कहने पे कुछ चीज़ नहीं ले लेंगे। ये हमारा बॉडी है, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है इसको लेकर के। तो मैं समझती हूँ कि आप अपने बॉडी से प्यार कीजिएगा, प्यार करना भी चाहिए, आप अपने बॉडी से प्यार कीजिए तभी आपका बॉडी हष्ट पुष्ट होगा। Thank you so much.